हेलो बच्चों, आज हम विभिन्न आवासों के बारे में जानेंगे। शुरुआत जलीय संसार से करते हैं। हम जानते हैं कि किसी सजीव का वह परिवेश जिसमें वह रहता है उसका आवास या habitat कहलाता है। जैसे मछली पानी में रहती है यानी जलीय आवास में, पेंगुइन बर्फीले स्थान पर रहते हैं और ऊंट रेगिस्तानी आवास में रहते हैं। आवास या habitat जीवों को हितकर परिवेश देता है, जहां उन्हें आवास में जीने और प्रजनन के लिए भोजन, आश्रय आदि भी मिलता है। परिवेश आवास और जीवों की दूसरी ज़रूरतों को भी पूरी करता है, लेकिन परिवेश के कुछ तत्व जीवों के लिए मुश्किल भी खड़ी कर सकते हैं, जैसे तापमान। रेगिस्तानी आवासों में जीवों को अत्यधिक गर्मी का सामना करना पड़ता है, तो दूसरी ओर पहाड़ियों पर और बर्फीले आवासों में अत्यधिक ठंड होती है। इसके अलावा जीवों को कुछ अन्य मुश्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है, जैसे बहुत सीमित भोजन उपलब्ध होना, पानी की कमी, दूसरों द्वारा शिकार बनाए जाने आदि का डर। जीवों को जीने के लिए इन सब कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो चलिए सबसे पहले हम जलीय आवास के बारे में बात करते हैं और इनमें रहने वालों के बारे में समझते हैं। जैसे कि हम जानते हैं, पृथ्वी पर हर जगह जीवन है। विभिन्न जीव जीने और अपने आवास में फलने फूलने के लिए वातावरण की कठिनाइयों और बाहर निकलने के लिए विभिन्न तरीके ढूंढ लेते हैं। महासागर और समुद्र ये इस ग्रह के सबसे बड़े आवास प्रदानक हैं। इस नमकीन पानी के आवास को समुद्री आवास या marine habitat कहते हैं। कुछ वैज्ञानिक ये मानते हैं कि अभी भी दो तिहाई समुद्री जीवों का खोजा जाना शेष है। आश्चर्यजनक बात है ना बच्चों? समुद्री आवास या marine habitat का जीवन बहुत ही अचरज भरा है। यहाँ के जीवों में बहुत सारा अंतर होता है। इसमें एक कोशीय जीव से लेकर दुनिया के सबसे बड़े जीव blue whale, fierce shark, octopus, squids इत्यादि और प्यारी डॉल्फिनें भी रहती हैं।
पृथ्वी पर रहने वाले जीवों में अधिकांश marine habitat में रहते हैं। पाँच हज़ार फीट से भी ज़्यादा गहराई में भी जीवन है। यहाँ पर सूर्य का प्रकाश तक भी नहीं पहुँचता है और तापमान भी बहुत कम होता है। उदाहरण के लिए एंगलर फिश तीन हज़ार फीट की गहराई में रहती है, जैसे लॉन्ग नोज शिमेरा आठ हज़ार फीट की गहराई में रहती है। यहाँ पर कई चकित कर देने वाले समुद्री पौधे भी हैं। तालाब, नदी, झील आदि में जहाँ मीठा पानी रहता है, वहाँ पर रहने वालों को ताज़ा या मीठे पानी में रहने वाले जीव कहते हैं। बहुत सी मछलियाँ पानी के कीड़े, वाटर लिली आदि फ्रेश वाटर के habitat में रहते हैं। जलीय आवास के लिए जीवन अनुकूलन कैसे करते हैं ये जानवर? जीने के लिए सभी जीवों को सांस लेने की आवश्यकता होती है। मछलियाँ और कई अन्य जीव समुद्र में गिल द्वारा सांस लेते हैं। डॉल्फिन्स और वेल्स जलीय स्तनधारी यानी कि मरीन मैमल्स होते हैं। ये अपनी ब्लो होल की मदद से सांस लेते हैं, जो कि उनके सिर के ऊपरी भाग में होता है। इनके फेफड़े बड़े होते हैं ताकि उनमें ये कुछ मिनट तक आराम से ये सांस रोककर रख सकें। ये गिल्स से सांस लेने वाली मछलियाँ से बहुत अलग होती हैं। मछलियाँ इतनी तेजी से कैसे तैर लेती हैं, आपने कभी सोचा है? देखिए, मछलियाँ ऑक्टोपस, स्क्विड और कई अन्य जलीय जीवों का शरीर धरारेखीय यानी कि स्ट्रीमलाइन शेप में होता है, यानी कि सामने से गोल और पीछे से संकरा होता है। इस शेप से पानी की प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है और मछलियाँ पानी में आसानी से तैर सकती हैं। कई मछलियाँ और अन्य जलीय जीवों का शरीर चिकने शल्कों या स्लिमी म्यूकस से ढका रहता है, जो इनके शरीर को अवरोधी बनाते हैं और शरीर को चिकना बनाकर पानी की अवरोधक क्षमता को कम करने में भी मदद करते हैं। अब बताइए, ये अपनी रक्षा कैसे करते होंगे?
कुछ जलीय जीव कैमोफ्लाज या श्रद्धावरण का उपयोग करते हैं, यानी कि खतरा होने पर अपने आप को बचाने के लिए ये अपने आसपास के परिवेश में मिल जाते हैं। कुछ जीव अपने शिकार को पकड़ने के लिए भी कैमोफ्लाज का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कैमोफ्लाज से शार्क को शिकार करने में मदद मिलती है। यदि हम ऊपर से देखें तो इसका पिछला भाग डार्क होता है, इसलिए इसे अंधेरे समुद्री तल में देखना मुश्किल होता है। अब हम नीचे की ओर देखते हैं, इसका पेट हल्के रंग का होता है। तो जो जीव नीचे से देखते हैं उन्हें तेज सूर्य के प्रकाश में ये दिखाई नहीं देती हैं। इस तरह की शेडिंग से कई बार शार्क के शिकार उसे देख नहीं पाते हैं। इस तरह के परिवेश प्रकार को हम कैमोफ्लाज या काउंटर शेडिंग भी कह सकते हैं। कुछ जलीय जीवों के पास विशेष सुरक्षात्मक तकनीक होती है, जैसे कि स्क्विड्स अपने दुश्मनों से बचने के लिए पानी में स्याही के समान पदार्थ फेंकता है। लायन फिश, पॉक्यूपाइन फिश के पास अपने आप को दुश्मनों से बचाने के लिए जहरीले कांटे यानी कि वेनोमस स्पाइन्स होते हैं। अब जलीय पौधों के बारे में बात करते हैं। पौधे जलीय आवास में अनुकूलन से कैसे रहते होंगे? पानी के अंदर रहने वाले तने और पत्तियां लंबे और संकरे होते हैं ताकि पौधे पानी का बहाव का सामना कर सके और आसानी से नहीं टूटे। तैरने वाले पौधों में एयर चेंबर्स होते हैं जो कि उन्हें तैरने में मदद करते हैं, जैसे वाटर हाइसिंथ। तैरने वाले पौधों की पत्तियां बड़ी होती हैं जिन पर वैक्सी परत जमा होती है जो उन्हें जलावरोधी बना देते हैं, जैसे वाटर लिली के पत्ते, लोटस आदि। तो बच्चों याद रखिए, जलीय आवास इनसे मिलकर बनता है। तेज या मीठे पानी का आवास यानी कि झील, तालाब, नदी जिनमें मीठा या ताज़ा पानी होता है। समुद्री आवास या marine habitat, समुद्र और महासागर में नमकीन पानी होता है। जलीय पौधे और जीव जलीय आवास में रहने के लिए अपना अनुकूलन करते हैं। अद्भुत जलीय दुनिया के बारे में अभी इतना ही बच्चों। Bye bye.